अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और इस वीडियो में भी हम लोग एक नहीं दो चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, चैप्टर नंबर 31 और चैप्टर नंबर 32। ये दोनों जो चैप्टर है वो गज़ल है, ठीक है। और इन दोनों चैप्टर यानी कि इन दोनों गज़लों के जो राइटर है, लिखने वाले हैं, वो है hasan naeem. इसका मतलब गज़ल 1 के जो मुसन्निफ़ है वो hasan naeem है और चैप्टर नंबर 32 दूसरे गज़ल का भी मुसन्निफ़ कौन है, hasan naeem, ठीक है। अब ज़रा हम लोग मुसन्निफ़ यानी कि hasan naeem के बारे में कुछ समझ लेते हैं, कुछ डिटेल्स जान लेते हैं, क्योंकि एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ देता है। और फिर इन दोनों चैप्टर को हम लोग क्वेश्चन आंसर के साथ कंप्लीट करेंगे तशरीह के साथ, ठीक है। तो hasan naeem का जो रियल नेम है वो है सैयद हसन। इनकी पैदाइश यानी कि इनका जन्म हुआ था 6 जनवरी 1924 ईस्वी को पटना में, कोई दिक्कत नहीं है। वज़ारत ख़ारजा में, ख़ारजा से वाबस्ता था, लेकिन किसी वजह से वो मुलाजमत से मुस्ताफ़ी हो गए। मतलब इसका मतलब ये हुआ कि उनका ना विदेश मंत्रालय से, फॉरेन मिनिस्ट्री से संबंध था और वहाँ पर वो जॉब करते थे, लेकिन किसी वजह से वहाँ से वो क्या हो गए, रिज़ाइन हो गए, ठीक है। गालिब इंस्टीट्यूट दिल्ली के डायरेक्टर भी वो रहे hasan naeem, ठीक है। पहले उस्ताद फसीहुद्दीन थे, मतलब इनके जो पहले उस्ताद, पहले टीचर थे वो कौन थे, फसीहुद्दीन। और फिर शेर व शायरी में इनके दूसरे बुज़ुर्ग टीचर भी क्या किए, हेल्प किए थे। कौन कौन से, मैं नाम लिख दी हूँ, देखिए, बिस्मिल अज़ीमाबादी, ये जमील मजहरी और मैनियस जी, ये क्या है, ये सब बुज़ुर्ग है जो कि एक टीचर है और hasan naeem को क्या किए, शेर व शायरी में हेल्प किए हैं, ठीक है। गालिब और मोमिन जैसे शुराए से ये मुतासिर हुए। इसका मतलब ये गालिब और मोमिन जैसे महान शायर से मुतासिर हुए, उनसे अट्रैक्ट हुए और उनसे मतलब क्या बोला जाता है, मोटिवेट होकर ये शेर व शायरी करते थे। और एक तरह से इन दोनों का ही रंग हसन, इन दोनों के रंग ही hasan naeem के शेर व शायरी उनके गज़ल में झलकता है, ठीक है। hasan naeem का इंतकाल हुआ यानी कि उनकी मौत हुई 22 फरवरी 1991 ईस्वी को। और ये होगी आप लोगों के hasan naeem के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है हमेशा के लिए, ठीक है। अब बात आती है गज़ल की। सबसे पहले हम पहले गज़ल को पढ़ते हैं, 31, ठीक है। मैं बुक निकाल लेती हूँ, ये देखिए दरख्शा का बुक निकाल ली और मैं 31 चैप्टर निकालती हूँ। हाँ, तो चलिए देखते हैं पहले गज़ल में hasan naeem कैसे लिखे हैं अपने, मतलब क्या इसमें बताने की कोशिश की है। देखिए पहले शेर में यानी कि मतला में कह रहे हैं, क़ल्ब व जाम हुस्न की गहराइयाँ रह जाएंगी, तो वह सूरज है तेरी परछाइयाँ रह जाएंगी। देखिए इस पहले शेर में hasan naeem ये बताना चाह रहे हैं कि मेरे दिल व जान में तुम्हारी हुस्न की गहराइयाँ रह जाएंगी, तुम्हारी यादें हमेशा के लिए रह जाएंगी, तो वह सूरज है तेरी परछाइयाँ रह जाएंगी। यानी कि वह सूरज है कि तुम डूब भी जाएगी ना तो तुम्हारी परछाइयाँ, तुम्हारी यादें हमारे दिल में हमेशा के लिए बैठ गई हैं और तुम्हारी यादें आती रहेंगी। अहले दिल को याद सदियों आएगा मेरा जुनूं, शोहरतें होंगी फ़ना, रुसवाइयाँ रह जाएंगी। इस दूसरे शेर में hasan naeem ये बताना चाह रहे हैं कि जो दिल वाले हैं, ठीक है, उनको मेरी क्या बोला जाएगा, सैकड़ों वर्षों तक, सैकड़ों सालों तक मेरी जुनू यानी कि मेरी दीवानगी याद रह जाएगी। भले ही मैं नेक काम किया हूँ वो लोग भूल जाएंगे, मेरी शोहरतें भूल जाएंगे, लेकिन मेरी बदनामियाँ याद रहेंगी लोगों को, ठीक है, मेरी रुसवाइयाँ याद रहेंगी। गुफ्तगू तुझसे करेंगी मेरी गज़लें सुबह व शाम, तेरी खलवत में मेरी तन्हाइयाँ रह जाएंगी। देखिए इस तीसरे शेर में hasan naeem ये बोल रहे हैं कि मेरी जो गज़लें हैं वो तुझसे सुबह शाम क्या करेंगी, गुफ्तगू करेंगी, बातें करेंगी। तेरी खलवत में जब तुम अकेली रहोगी और मेरी गज़लें भी अकेली रहेंगी, वो तुझसे बातें करेंगे, ठीक है। मैं निकल जाऊंगा अपनी जुस्तजू में एक दिन, बज़्म यारा में ख़याल आराइयाँ रह जाएंगी। इस चौथे शेर में hasan naeem बोल रहे हैं कि मैं एक दिन निकल जाऊंगा अपनी तलाश में, अपनी तलाश में मैं एक दिन निकल जाऊंगा कहीं दूसरी जगह, और मेरे दोस्त यार दोस्त हैं उनके मतलब वो ख्याल आराइया ही करते रह जाएंगे, मतलब ये सोचते ही रह जाएंगे कि कहाँ गए तुम, ठीक है। दूर तक कोई ना होगा नगमा संजू में नईम, बस चमन में याद की पुरवाइयाँ रह जाएंगी। ये लास्ट शेर है और इस लास्ट शेर में hasan naeem ये बता रहे हैं कि वहाँ नईम, वहाँ दूर तक कोई भी नगमा सुनाने वाला नहीं रहेगा, बस चमन में तुम्हारी यादें रह जाएंगी, तुम्हारी याद की पुरवाइयाँ रह जाएंगी। उस चमन में मतलब तुम्हारा जो याद है वो लोगों के जहन में बस जाएगा और सभी लोग तुमको याद करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का पहला गज़ल कंप्लीट, यानी कि 31 चैप्टर कंप्लीट। तशरीह कर दी, समझ में आ गया। अब बात आती है दूसरे गज़ल की, यानी कि चैप्टर नंबर 32 की। चलिए इसको भी स्टार्ट करते हैं। देखिए दूसरे गज़ल में क्या बोल रहे हैं hasan naeem पहले शेर में, फसाना गम का कोई गम गसार हो तो कहें, कहानी दिल की कोई दिल फ़गार हो तो कहें। मतलब बोल रहे हैं कि गम का फसाना, अपने गम की कहानी उन्हीं लोगों को सुनाओ जो गम को समझे। कहानी दिल की मतलब अपने दिल की कहानी उन्हीं को मतलब सुनाओ, उन्हीं को बताओ, उन्हीं से कहो जो ज़ख्मी दिल वाला है, मतलब जो क्या है आपकी दुखी को, आपकी परेशानी को समझ सके और वो उस रास्ते से मतलब उस परेशानी से गुजर चुका है, उस इंसान को बताओ ताकि वो आपकी परेशानी, आपको गम को समझे, ठीक है। वहाँ यकीन है कि ख़ुद ही कहेंगे हर्फ जुनू, यहाँ ये फ़िक्र फ़ज़ा साजगार हो तो कहें। मतलब बोल रहे हैं वहाँ उन लोगों को यकीन है कि मतलब मैं बोल लूँगा, मतलब वो लोग जो चाहते हैं वो मैं बोल लूँगा, उन लोगों को यकीन है, लेकिन मुझे ये फ़िक्र है कि माहौल ठंडा हो, माहौल अच्छा हो तब मैं बोलूँ, माहौल गर्म है उसी में मैं कुछ बोल दूँ तो सब लोग मतलब नाराज़ हो जाएंगे और एक मेरी अलग ही बदनामी होगी, ठीक है। जुनू की कौन सी मंजिल में मिल रहा है सुकून, हमारी तरह कोई बेकरार हो तो कहें। इस तीसरे शेर में hasan naeem ये बोल रहे हैं कि जुनू की, दीवानगी की कौन सी मंजिल में सुकून मिल रहा है, ये मैं उसी को बताऊंगा जो मेरी तरह बेकरार हो। मतलब दीवानगी की कौन सी मंजिल में सुकून मिल रहा है, वो मेरी तरह कोई बेकरार हो तब मैं उसको बताऊं, लेकिन ऐसी कोई नहीं है जो मेरी तरह मतलब गम में डूबा है, मेरे तरह कोई बेकरार है, ठीक है। कई फसाना हिजरा बेरब्त ज़िक्र वफ़ा, किसी का अब ना तुम्हें इंतज़ार हो तो कहें। देखिए इस इस अगले शेर में hasan naeem बोल रहे हैं कि मुझे भी अपनी बात रखने का दिल करता है, लोगों को अपनी बात बताने का मन कर रहा है, क्योंकि अभी वफ़ा की बातचीत चल रही है, मतलब लोगों की जो बातचीत चल रही है उसमें वफ़ाई की बात आ गई है, वफ़ाई की चर्चा हो रही है, तो मुझे भी मन कर रहा है कि मैं क्या करूँ, अपनी दिल की बात बताऊँ, लेकिन मैं नहीं बताऊँगा। इसलिए नहीं बताऊँगा क्योंकि मैं उसको चाहता था, मैं उसके लिए बेताब था और वो किसी और के लिए, ठीक है। और आगे देखिए, उसी में छेड़ा न हमने फ़साना शब गम के, उनकी शाम भी कुछ सौगवार हो तो कहें। इस शेर में hasan naeem बोल रहे हैं कि मैं अपना फ़साना, मैं अपनी कहानी मतलब उससे नहीं कहा, मैं अपनी कहानी, अपने गम का फ़साना उसे नहीं कहा, क्योंकि उसकी ज़िंदगी अच्छी खासी चल रही थी और मैं इंतज़ार में हूँ कि कब उसका क्या बोला जाएगा, सौगवार हो तो उनकी शाम भी कुछ सौगवार हो तो कहें। हाँ, तो मैं इंतज़ार कर रहा था कि कब उनका जो शाम है वो उदास होगी, और जब वो उदास होगी तब मैं जाकर क्या करूँगा, मैं अपने गम का फ़साना उसे सुनाऊँगा, ठीक है। मैं इसलिए अपने गम का फ़साना नहीं सुना रहा हूँ क्योंकि अभी उसकी ज़िंदगी अच्छी खासी चल रही है, जिस दिन उसका शाम उदास होगा मैं उस दिन जाकर अपने गम का फ़साना सुनाऊँगा, ठीक है। वह मुस्कुराए के बरहम हुए गुजारिश पर, जो अपनी आँखों पे कुछ एतबार हो तो कहें। मतलब इस शेर में बोल रहे हैं hasan naeem कि मैंने उनसे कुछ गुजारिश की, ठीक है, और वो मुस्कुराए कि गुस्सा हो गई, ये मुझे खुद मालूम नहीं चला, मुझे अपनी आंखों पर भी एतबार नहीं, मतलब मैंने उससे कुछ कहा, ठीक है, और वो मुस्कुराए कि गुस्सा हो गए, मुझे अपनी आंखों पर भी एतबार नहीं है कि पता नहीं वो मुस्कुराए कि गुस्सा हो गए, ठीक है। कहानी दौरे जुनू की कहे तो किससे नईम, जहाँ में हमसा कोई गम शार हो तो कहें। ये लास्ट शेर है, मक्ता है। तो इस शेर में hasan naeem ये बताने की कोशिश कर रहे हैं, मैं अपने मतलब दीवानगी की कहानी को किससे किससे बताऊं नईम, कोई इस दुनिया में मुझे मतलब मेरे गम को पहचानने वाला, मेरे गम को समझने वाला हो तभी तो मैं उससे बताऊंगा, लेकिन इस दुनिया में कोई ऐसा नहीं है जो मेरे गम को, मेरी कहानी को सुने और मेरे एहसासों को समझे, ठीक है, मेरी गम को पहचाने, ठीक है। तो वही बोल रहे हैं कि मैं किससे कहूँ नहीं, कोई इस दुनिया में गम शार हो तो कहें, मतलब गम को पहचानने वाला हो तो कहें। और इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 32 भी कंप्लीट होता है, इसका भी तशरीह कर दी मैं, ठीक है। तो ये दोनों चैप्टर का तशरीह कंप्लीट हो गया। अब इसके क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं। हाँ, तो आप लोगों का स्टार्ट होता है मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न से। सबसे पहला सवाल है, hasan naeem की पैदाइश कहाँ हुई? तो hasan naeem की पैदाइश हुई थी पटना में। जितना पूछा है उतना ही बताना है। ये पूछ रहा है कहाँ हुई, यानी कि किस जगह पर हुई, तो पटना में हुई। अगर ये पूछता कब हुई तब आप लोग बताते कि 6 जनवरी 1924 ईस्वी को, ठीक है। तो अभी ये सिर्फ कहाँ हुई ये पूछा है। दूसरा सवाल है, hasan naeem का इंतकाल कब और कहाँ हुआ? देखिए इसमें दोनों पूछा है, कब यानी कि किस डेट को और कहाँ यानी कि किस जगह को। तो उनका इंतकाल हुआ था 22 फरवरी 1991 ईस्वी को कौन सी जगह पर? मुंबई में। ठीक है, तो लीजिए मुंबई में लिख दे रही हूँ, अभी बता दी, कोई दिक्कत नहीं है, पहले लिखना भूल गई थी। तो उनका इंतकाल 22 फरवरी 1991 ईस्वी को मुंबई में हुआ था। ठीक है, तीसरा सवाल है, hasan naeem किस मुलाजमत से मुस्ताफ़ी हुए, यानी कि hasan naeem किस जॉब से रिज़ाइन कर गए? तो वो वजारत ख़ारजा। ठीक है, अब आती है 4 नंबर सवाल की बात, hasan naeem किस अदारा में डायरेक्टर के अहदे पर मामूर थे? तो गालिब इंस्टीट्यूट दिल्ली के डायरेक्टर पर वो मामूर थे। ठीक है, अब आती है मुख्तसर सवालात, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न की बात। सबसे पहला सवाल है, hasan naeem की गज़ल गोई की खसूसियात मुख्तसरन बयान कीजिए। hasan naeem की गज़ल गोई यानी कि वो गज़ल लिखा करते थे, वो कैसे लिखा करते थे, उनकी फ़ीचर्स विशेषता क्या है, ये आप लोगों को बताना है। ठीक है, तो ये 5-6 सेंटेंस में लिख दीजिएगा, मुख्तसर सवालात है। दूसरा सवाल है, इन अशार की तशरीह कीजिए। यहाँ पर कुछ शेर दिया है आप लोगों को और इसका क्या करना है, आप लोगों को तशरीह करना है, खुलासा करना है। क़ल्ब व जां में हुस्न की गहराइयाँ रह जाएंगी, तो वह सूरज है तेरी परछाइयाँ रह जाएंगी। फसाना गम का कोई गमगुसार हो तो कहें, कहानी दिल की कोई दिल फ़गार हो तो कहें। ये लाइन का, इस शेर का क्या करना है आप लोगों को मतलब बताना है, जो कि मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, तो आप लोग ये खुद से लिख सकते हैं, बाएं हाथ का खेल है। अब बात आती है तवील सवालात की, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की बात। सबसे पहला सवाल, hasan naeem की गज़लों का आम रंग क्या है? क्वेश्चन के कहने का मतलब ये है कि hasan naeem की गज़लों में किसका रंग दिखता है? तो hasan naeem की गज़लों में ना मीर की कनूतियत और उनकी मायूसी का रंग दिखता है। ठीक है, और इसे आप लोग थोड़ा लंबा चौड़ा कर कर लिखिएगा। ठीक है, दूसरा सवाल है, hasan naeem की किन बुज़ुर्ग शुअराए ने हौसला अफजाई है? मतलब hasan naeem की शेर व शायरी में किन बुज़ुर्ग ने हेल्प की थी? तो सभी बुज़ुर्ग का मैं नाम लिखी हूँ, देखिए बिस्मिल अज़ीम आबादी, ज़मील मज़हरी, मतलब ये जितने भी मैं ब्लैक कलर से लिख दी उन सभी को लिख दीजिएगा। ये सब बुज़ुर्ग शायर है जो कि hasan naeem को शेर व शायरी में हेल्प किए थे, हौसला अफजाया था, ठीक है उनका। अब बात आती है तीसरे सवाल की, hasan naeem किन शुअराए से ख़ास तौर पर मुतासिर थे? तो hasan naeem जो है ना गालिब और मोमिन जैसे शुअराए से मुतासिर थे, ठीक है, ख़ास तौर पर। 4 नंबर सवाल है, hasan naeem को जदीद शायरों में क्यों इनफरादियत हासिल है? ये 4 नंबर और लास्ट सवाल है, ठीक है। क्वेश्चन के कहने का मतलब ये है कि hasan naeem को शायरों में क्यों इतना अच्छा व्यक्तित्व हासिल है, ये आप लोगों को बताना है। तो क्योंकि उन मतलब वो नए आहंग के शायर तस्लीम किए गए और इसीलिए क्या हुआ, वो मतलब जदीद शायरों में उनकी इनफरादियत या उनकी व्यक्तित्व इतना अच्छा हासिल है, ठीक है। और इसी के साथ आप लोगों का ये जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर 31 और 32, ये दोनों चैप्टर क्वेश्चन आंसर के साथ कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में अगले चैप्टर को स्टार्ट करेंगे और उसको भी और बेहतर तरीके से हम लोग कंप्लीट करेंगे। जो कुछ भी मैं बता रही हूँ, समझा रही हूँ, समझ में आ रहा है तो लाइक शेयर तो बनता है। लाइक कीजिए वीडियोज़ को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। तो यहाँ तक ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट।
तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।